नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में बिहार पुलिस एग्जाम का जो एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट है उसका सेट नंबर फाइव का मैथ और reasoning का सॉल्यूशन करेंगे। आप पूरा सेट देखने के लिए इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं मैथ और reasoning से। तो इसमें एक क्वेश्चन आपको जीके का दिख रहा है, उसको भी देख लेते हैं। जैसे मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो ये हुआ कृष्ण प्रकाश। चलिए मैथ का शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि इक्यासी स्क्वायर माइनस उनचास स्क्वायर बराबर आठ स्क्वायर इंटू पी है, तो पी का मान क्या होगा? तो देखिए ये सिंपल क्वेश्चन है। इसमें जो A square minus B square formula पर है, जो कि A square minus B square बराबर हो जाता है A plus B into A minus B. ठीक है, इसी फार्मूले पे इसको तोड़ देंगे। देखिए पहला करेंगे क्या, ए प्लस बी यानी इक्यासी प्लस उनचास, यहाँ लिख दीजिए इक्यासी प्लस उनचास, ठीक है, A plus B into A minus B, इक्यासी माइनस उनचास, ठीक है, और बराबर में जो है ये आठ स्क्वायर आठ आठ चौंसठ गुना पी, इसको तो रहने दीजिए। अब देखिए इक्यासी प्लस उनचास यानी कि अस्सी और एक ये इधर कर दीजिए पाँच, आठ पाँच तेरह, एक सौ तीस गुना इक्यासी में से उनचास गया यानी पाँच तीन आठ यानी कि बत्तीस, इसका अंतर बत्तीस बराबर चौंसठ गुना पी। अब देखिए बत्तीस से ये दो बार में कट जाएगा चौंसठ, और ये दो से ये एक सौ तीस कट जाएगा पैंसठ, यानी कि पी का मान कितना आ गया, पी बराबर आ गया पैंसठ। तो इसका करेक्ट आंसर कितना हो गया, पैंसठ, option number D. Next question है कि वह छोटी से छोटी संख्या जिसे इतना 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 से भाग देने पर शेषफल प्रत्येक स्थिति में पाँच हो। तो इसको बनाने का ये तरीका है कि जब भी बोले कि छोटी छोटी संख्या और चार संख्या दे दे, पांच संख्या दे दे, तो उसका क्या है एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या करते हैं, भाग देने पर शेषफल प्रत्येक स्थिति में पाँच बचे, इसका मतलब क्या होगा, या तो कभी दे दे तीन बचे, तो इसका बनाने का है कि इसको एलसीएम ले लीजिए और एलसीएम में ये जो शेष बचे प्रत्येक इसको जोड़ दीजिए, वही आंसर होता है। तो इसको एलसीएम लेते हैं, जैसे तीस है, तीस, पैंतीस, चालीस और पैंतालीस, इसका एलसीएम ले लीजिए, इसका पाँच से भागा दे दीजिए, पंचक तीस, पंचसती पैंतीस, पन अठी चालीस, पन्नमा पैंतालीस। अब तीन से फिर भागा दे दीजिए, तीन दूनी छः, सात, यहाँ आठ ही रहेगा और तीन तीन नौ। अब भागा कितना से लगेगा, दो से। अब दो से भागा दीजिए, दो एक दो, सात, यहाँ चार, यहाँ तीन। अब इसको गुना करिएगा, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस तिया चौरासी, चौरासी और गुना दो, ठीक है, चौरासी गुना तीन, एक जगह तीन होना चाहिए, छः पंचक तीस, पंचसती पैंतीस, पंच चालीस, पन्ना पैंतालीस, तीन दूनी छः, सात और आठ, तीन तिया नौ, दो से एक हो गया यहाँ, हाँ ठीक है, सात चौक अट्ठाईस तिया चौरासी, चौरासी और गुना तीन, ये हो गया चौरासी गुना तीन कर देंगे, चौरासी और गुना तीन कर दीजिए। आप फिर बाद में कितना गुना कर देंगे, पाँच दूनी दस, यानी एक शून्य बैठा देंगे, तो तीन चौक बारह और तीन अठी चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस और एक शून्य ये दस से गुना करिएगा पच्चीस बीस, तो इसका एलसीएम आया है पच्चीस और बीस, ठीक है, ये चारों का एलसीएम। अब इसमें क्या कीजिए, प्रत्येक स्थिति में पाँच बचे यानी पाँच जोड़ दीजिए आंसर, यानी पच्चीस पच्चीस इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एडुटेरिया की दो टीमें टीमें ए और बी किसी प्रोजेक्ट को पंद्रह दिन में कर सकता है और टीम बी अकेला पच्चीस दिन में कर सकता है, तो टीम अकेला कितने दिन में करेगा। तो सिंपल है क्वेश्चन कि दोनों मिलके अगर पंद्रह दिन में करता है तो बी अके, बी अकेला पच्चीस दिन में, तो ए अकेला कितने में करेगा, तो ये जो दोनों में से ये बी का एक घटा देंगे तो ए का निकल जाएगा। तो दोनों करता है, दोनों का पंद्रह दिन में करता है तो एक दिन में कितना करेगा, एक बटे पंद्रह भाग, इसको भाग में से ही निकालते हैं। और तो बी का घटा दीजिए तो बी अकेले पच्चीस में, तो एक दिन में एक बटे पच्चीस भाग, इसको आप माइनस करिए तो आंसर निकल जाएगा। पंद्रह पच्चीस का एलसीएम हो गया, पच्चीस दूनी पचास दिया पचहत्तर, पचहत्तर एलसीएम हो गया, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर और पच्चीस तिया पचहत्तर यानी तीन, यानी कि पाँच में से तीन गया दो बटे पचहत्तर। अब इसको उल्टा कर दीजिए तो इसका आंसर हो गया पचहत्तर, पचहत्तर बटे दो, इसका करेक्ट आंसर हो गया ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुपात में ये दिया हुआ है तो किसके समान होगा, तो इसको हल करना है। देखिए तीन के अनुपात सात है अनुपात, अब यहाँ क्या है कि तीन के अनुपात में इसको भी लिखेंगे तो नौ को लिखेंगे तीन का स्क्वायर, तो ये स्क्वायर है ना, ये साढ़े चार में गुना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा नौ, यानी तीन के पावर नौ हो जाएगा, ठीक है, नौ गया। अब ये सात से ये सात, इसमें सात है, सात इसमें भी है, तो कट देंगे तो यहाँ एक अनुपात हो जाएगा तीन के पावर, यहाँ नौ था, सात काटेंगे दो बचेगा, यानी कि एक अनुपात नौ, इसका करेक्ट आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो सौ से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा, तो दो सौ से छोटी यानी कि एक सौ निन्यानवे तक बोल रहा है, एक से कितना प्लस एक सौ निन्यानवे तक, ठीक है, औसत बोल रहा है। तो औसत कैसे निकालते हैं कि सभी का योग और बटे जितनी संख्या हैं, ठीक है, तो सभी का योग क्या होता है, जो प्राकृतिक संख्या होता है एक से लेकर एन तक का योग क्या होता है, N into N plus one by two, ठीक है। जब ये होता है सभी का योग, जब औसत निकालना है तो जितनी संख्या, संख्या कितना एन, तो एन से भागा देंगे तो एन एन कट जाएगा, यानी N plus one by two answer हो जाएगा इसका। तो एन कितना है, एन है एक सौ निन्यानवे, इस दो सौ है, दो सौ से छोटी तक बोल रहा है, तो यानी एक सौ निन्यानवे है, तो N plus one by two यानी दो सौ बटा एक सौ, यानी ये कट गया तो आंसर आ गया कितना, एक सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी एलसीएम निकालना है। इसमें क्या करना है, देखिए ये, ये और ये, ये तीनों और ये प्लस ये चार एक, ये क्या हो, ये चारों जुटेगा और माइनस हो जाएगा ये, ठीक है। तो देखते हैं इसको जोड़ेंगे तो जो जुड़ जो प्लस में है उसको पहले जोड़ते हैं, वन प्लस इसको प्लस करना है, बाकी ये तो माइनस में है, इसको घटाना है। तो देखिए वन प्लस वन बटे तीन, ये दो दूनी चार यानी चार तिया बारह, एक बटे बारह प्लस वन बटा दो के पावर तीन है यानी आठ तिया चौबीस, यानी एक बटा चौबीस प्लस दो के पावर चार है, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस यानी एक बटे अड़तालीस। अब इसका एलसीएम लीजिए तो ये नीचे हो गया अड़तालीस, एक के यहाँ अड़तालीस से गुना करेंगे यानी यहाँ अड़तालीस प्लस बरचों का अड़तालीस यानी चार, यहाँ चौबीस दूनी अड़तालीस यानी दो, और यहाँ अड़तालीस है यहाँ अड़तालीस यानी एक, यहाँ ऊपर कितना गया अड़तालीस चार बावन दो चौवन एक पचपन बटे अड़तालीस। अब इसका जो पूरा योग है ये पचपन बटे अड़तालीस आ गया, तो पचपन बटे अड़तालीस लिखिए और माइनस करना है ये वाला, ठीक है, यानी एक बटा छः। अब इसको माइनस करिए तो इसका एलसीएम लीजिए अड़तालीस, यहाँ पचपन, यहाँ छः में से छः अट्ठे अड़तालीस, तो एक छः के छः यानी पचपन में से छः चला गया, तो पच पचपन में से कहीं मिस्टेक तो नहीं हुआ, एक बट छः ही करना है, ठीक है। तो चलिए ठीक है, पचपन में से पचपन एक ये पचपन, छः अट्ठे अड़तालीस, हाँ यहाँ एक अट्ठे आठ होगा, यहाँ माइनस आठ, ठीक है। तो पचपन में से आठ गया तो सैंतालीस बटे अड़तालीस, ठीक है, जो कि ऑप्शन में है नहीं, सैंतालीस बटे अड़तालीस, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी मजदूर के एक दिन किया एक दिन का मजदूरी के चालीस प्रतिशत को छत्तीस में जोड़ने पर उसी का एक दिन का ही मजदूरी प्राप्त होता है, तो उसका ये जो मजदूर का एक दिन का मजदूरी क्या होगा। तो मान के चलिए कि उसका एक दिन का जो है ना वो मजदूरी है एक्स, ठीक है। अब इसमें क्या बोला कि उसके मजदूरी के चालीस प्रतिशत यानी कि एक्स के चालीस प्रतिशत इसमें जोड़ते हैं, ठीक है, तो फिर वो क्या प्राप्त होता है, उसका एक दिन का ही मजदूरी प्राप्त होता है, यानी एक्स ही प्राप्त होता है। अब इसको हल कर दीजिए, देखिए एक्स प्लस यहाँ एक्स इंटू चालीस बटे यहाँ परसेंट में चालीस, तो चालीस बटे कितना जाएगा सौ, तो बीस से काट दीजिए, ऊपर में बीस दूनी चालीस और नीचे बीस पंचे सौ बराबर एक्स। अच्छा ये सॉरी, इसमें क्या है कि फिर से करते हैं, इसमें क्या बोला कि एक दिन का मजदूरी के 40% को 36 में जोड़ता है, यानी कि एक्स का 40% यानी बीस दूनी चालीस, बीस पंचे सौ, इसमें 36 जोड़ते हैं तो प्राप्त होता है उसका एक दिन का मजदूरी ही। अब होगा इसमें कि यहाँ 36 रहेगा, ठीक है। अब ये जो दो बट्टा पाँच एक्स है इसको माइनस कर दीजिए इधर, दो बटे पाँच एक्स, ठीक है। अब इसको करिएगा तो पाँच एक ये पाँच, पाँच में से दो गया तीन एक्स बटे पाँच, यानी कि हो जाएगा छत्तीस इधर रहा बराबर थ्री एक्स बटे पाँच, थ्री से काट दीजिए यहाँ, बारह तीन छत्तीस, यानी एक्स बराबर हो गया, ये पाँच इधर गुना हो जाएगा साठ, एक्स बराबर साठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें इसको हल करना है, तो देखिए ऊपर में भी तीन हज़ार तीन है नी, उस, और नीचे भी तीन हज़ार तीन है, पूरा तीन हज़ार तीन है। अब यह इसमें क्या है, अब दशमलव का खेला है। अब क्या करना है देखिए, ये तो तीन हज़ार तीन, तीन हज़ार तीन कट ही जाएगा। अब देखिए इसमें क्या होगा, तीन अंक के बाद दशमलव है तो नीचे आ जाएगा तीन शून्य, और इसमें दो अंक के बाद दशमलव नीचे है तो ये चला जाएगा ऊपर, यानी दो शून्य, ठीक है। पहले वाले का हो गया प्लस, ऊपर में क्या है, ऊपर में ऊपर से अब नीचे कुछ नहीं आएगा, नीचे से क्या होगा, नीचे से एक शून्य ऊपर चला जाएगा, ये जो दशमलव है वो ऊपर चला गया, यानी दस यहाँ हो गया। तो यहाँ इसको हल करिए, एक शून्य दो शून्य से ये दो कट गया, और एक बटे दस यानी कि पॉइंट दस, ये है दस और प्लस पॉइंट वन ये हो जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस प्लस दस पॉइंट वन, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question है नाइन्टी वन, इसमें क्या है, समांतर श्रेणी है और रूट थ्री और five root three, nine root three, dot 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 पंद्रहवां पद निकालना है। तो इसमें क्या है देखिए सिंपल है, इसको रूट को अभी मत देखिए, सिंपल देखिए पाँच चार नौ ये बढ़ रहा है, यहाँ एक मानिए एक रूट थ्री है ना, तो एक प्लस यहाँ चार हुआ तो पाँच हुआ, फिर प्लस चार हुआ नौ हुआ, यानी कि चार चार प्लस होते जा रहा है। और समांतर श्रेणी में एनवा पद क्या होता है, एनवा पद बराबर होता है A plus N minus one into D, ठीक है। तो ए मानिए इसमें क्या है एक, इसको रूट थ्री को भी बोला जाए एक, ठीक है, plus N minus one, N क्या है पंद्रहवा, पंद्रह minus one into D, D कितना है चार चार जुट रहा है सब में। देखिए यहाँ एक रूट थ्री था, यहाँ पाँच रूट थ्री है, यहाँ नौ रूट थ्री, यानी चार चार जुट रहा है, तो चार हो गया यहाँ इंटू में। अब क्या हो गया, यहाँ पंद्रह में से गया चार चौदह, चौदह गुना चार, चौदह जगह छप्पन और एक संतावन, यानी आंसर क्या आ जाएगा संतावन वाला, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संतावन रूट थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ग की भुजा में पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है, उसके क्षेत्रफल में कितना वृद्धि होगा। देखिए कोई भी दो चीज़ में अगर वृद्धि हो तो उसमें क्या करते हैं, कि ए बी का फॉर्मूला लगाते हैं। जैसे क्षेत्रफल में अगर करते हैं वर्ग में तो क्या होता है, ए गुना ए, ए स्क्वायर होता है वर्ग का क्षेत्रफल, यानी इसमें क्या है ए गुना ए है, ठीक है। तो दो लगातार वृद्धि हुआ है तो उसको ए बी फार्मूला लगाते हैं। ए बी फार्मूला क्या होता है, A plus B plus A B बटा हंड्रेड। तो यहाँ पाँच प्रतिशत है तो उसको कर देंगे, दो बार पाँच हुआ तो पाँच प्लस पाँच प्लस ए बी यानी पाँच गुना पाँच बटे हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा पाँच और पाँच दस और पच्चीस बटे ये है हंड्रेड यानी कि दशमलव पच्चीस, यानी कि आंसर हो गया सी, दस दशमलव पच्चीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हच के किस छोटे से छोटे मान के लिए इतना तीन से विभाजित होगी। तो इसमें क्या है, तीन से विभाजित होने वाला सिंपल है कि तीन से जब विभाजित कोई भी संख्या तब होती है जब सभी का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। तो अब इसको जोड़ दीजिए, देखिए चार तीन सात दो नौ, नौ चार ते, तेरह और तीन सोलह दो अठारह, अठारह है। अब ऑप्शन में देखिए कि अठारह तो कट रहा है, अब ऑप्शन में हच के स्थान पे क्या डालेंगे कि वो तीन से कट जाता है, अठारह तीन इक्कीस, तीन यहाँ इसमें रखेंगे तो फिर तीन से कट जाएगा, तो इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीस संख्याओं का औसत चालीस है, जब पांच छात्र और जुड़ जाते हैं तो औसत दो बढ़ जाता है, तो नए पांच छात्रों का औसत क्या होगा। तो पहले सिंपल में पहले का कुल संख्या क्या है वो निकाल लीजिए। बीस छात्रों का औसत अस्सी है, यानी कि टोटल कितना हो गया ये आठ सौ, ठीक है। अब नया में, नया में भी टोटल निकालिए कितना है, पांच छात्र जब जुड़ जाता है यानी कि बीस छात्र है, पाँच जुड़ गया तो पच्चीस छात्र, ठीक है। तो और क्या औसत दो बढ़ जाता है यानी कि चालीस की जगह बयालीस हो गया। अब इसको गुना करिए ये टोटल कितना हुआ, पच्चीस दूनी पचास, बाकी पाँच, पच्चीस चौक सौ और पाँच यानी दस सौ पचास हुआ। अब इस दोनों में अंतर कितना है, दस सौ पचास और आठ सौ में कितना अंतर है, दो सौ पचास। ये संख्या कुल अंतर है, ठीक है। ये नया जो जुड़ा उसका है, तो औसत पूछ रहा है तो पाँच जुड़ा था, पाँच से भागा दीजिए आंसर आ जाएगा पच्चीस पच्चीस यानी कि पचास बार में कटा, इसका औसत कितना हो जाएगा नए छात्रों का पचास, इसका करेक्ट आंसर हो गया बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें क्या हो रहा है, ए प्लस सी। अब देखिए इस टाइप का जब भी आए तो इसको संख्या से डायरेक्ट देखते जाइए, यानी कि वो याद रखना होगा, ए से जेड तक याद रखिए कि कौन कहाँ संख्या है। जैसे जे कहाँ है दस नंबर पे, वाई पच्चीस नंबर पे, टी ट्वेंटी बीस नंबर पे, सबको याद रखना है कंठस्थ। तो अब देखिए डायरेक्ट ऐसे जुड़ता है, ए एक प्लस दो हुआ तीन, तीन प्लस तीन छः, छः प्लस चार दस, दस प्लस पाँच पंद्रह, यानी कि एक एक बढ़ के जुड़ता जा रहा है, यानी कि प्लस तीन पहले पे हुआ प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच, अब प्लस छः कर देंगे तो पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस के स्थान पे कौन है यू, इसका करेक्ट आंसर हो गया बी। तो ऐसे करके बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि श्याम अपने घर से 25 मीटर पश्चिम की ओर चलता है। ठीक है, चला दीजिए पश्चिम की ओर, तो पश्चिम की ओर 25 मीटर चल गया। देखिए इस तरह आपका कभी भी बनाना हो तो ये हमेशा डायरेक्शन वाला है, तो ये ऐसे मानते हैं, इधर north N E W N E S W, यानी कि नॉर्थ इधर, इधर साउथ, इधर पूर्व और इधर पश्चिम, इसी तरह से बनाते हैं। देखते हैं इसको कि पश्चिम की ओर 25 मीटर चला, यानी कि पश्चिम की ओर चला देते हैं 25 मीटर। ठीक है, ये 25 मीटर चल गया, ये बिंदु मान लीजिए। उसके बाद क्या होता है कि बाएं को मुड़कर 10 मीटर चला, तो बाएं जब भी मुड़ेगा तो वो एंटी क्लॉक, ठीक है, एंटी क्लॉक यानी बाएं मुड़ेगा तो इधर एंटी क्लॉक, घड़ी के विपरीत दिशा में, और दाएं जब कहेगा तो घड़ी के दिशा में, ये क्लॉकवाइज। तो पच-, दस मीटर बाएं मुड़ता है, 10 मीटर इधर चल रही है बाएं। अब बोलता है फिर बाएं को मुड़कर 15 मीटर चलता है, तो फिर बाएं यानी फिर इधर एंटी क्लॉक 15, फिलहाल यहाँ अभी। उसके बाद बोलता है कि फिर बाएं मुड़कर 225 डिग्री चलता है, ठीक है, 225 डिग्री चलता है। तो बाएं मोड़िए तो पहले 90 चलेगा, देखिए 225 को तीन भाग में तोड़िए, नौ दूनी अठारह, नब्बे नब्बे अठारह, एक सौ अस्सी और फिर 45 करना है। देखिए तो पहले 90 चलाएंगे तो ये सीधा ऊपर होगा, ये 90 डिग्री मुड़ा बाएं, फिर 90 मोड़ेंगे तो ये हो जाएगा ये ऐसे सीधा, यानी 180 हो गया। अब जो अब मुड़ना है इसको 45, तो सीधा अगर इधर चलेंगे तो ये 90 मुड़ जाएगा, तो थोड़ा ऐसे चलते तो ये हो जाएगा 45। तो ये कौन सा दिशा में, तो यहीं पर वो डायरेक्शन वाला यहाँ चित्र बना दीजिए। तो आप देखिए क्या हो जाएगा, इधर हो गया नॉर्थ, इधर ईस्ट यानी पूरब, इधर दक्षिण और इधर पश्चिम। तो ये है ऐसे इधर है, यानी कि दक्षिण, दक्षिण और पश्चिम दिशा में है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दक्षिण पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97। 97 में कह रहा है कि सुरेश ने एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहा कि वो मेरे ससुर के इकलौते बेटे का भांजा है, तो लड़के का सुरेश से क्या रिश्ता है। देखिए इस तरह का बनाने के लिए आसान है कि सुरेश ने कहा, तो सुरेश को खुद मान लीजिए कि मैं ही हूँ, ठीक है, कि मेरे ससुर का आगे लिखा है ना मेरे ससुर, तो अपने आप को मान लीजिए, ठीक है, यानी कि हम कह रहे हैं, खुद आप कह रहे हैं कि सुरेश ने यानी कि एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहा कि मेरे ससुर के इकलौते बेटे, तो मेरे ससुर का जो इकलौता बेटा होगा वो कौन होगा, मेरा साला। तो साला जब होगा और फिर साला का भांजा, तो साला का, मेरा साला का भांजा कौन होगा, तो वो तो मेरा बेटा ही होगा ना। तो इसी तरह बनाना है, तो यानी कि वो सुरेश का क्या रिश्ता लगेगा, बेटा, ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लुप्त संख्या ज्ञात करें। तो देखिए इसमें क्या है, इसमें छः पंचे तीस, दस तिया तीस, ये दोनों जोड़ के बराबर गुना करके बराबर हो रहा दोनों। जैसे अठारह तिया चौवन, तो इधर है सत्ताईस दूनी चौवन, तो इधर से देखिए नौ पचे पैंतालीस, तो इसको भी गुना करने के बाद पैंतालीस आना चाहिए, तो पंद्रह है तो पंद्रह तिया पैंतालीस, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें शब्दकोश के अनुसार सजाना है। तो शब्द के अनुसार तो, तो पहले ए बी सी डी में जो पहले आता है उसको पहले रखते हैं। जैसे एल एल सब में है, ठीक है, तो एल एल सब में है, उसके बाद एल आई आई भी सब में है, उसके बाद देखते हैं क्या एल आई के बाद क्या है तीसरे स्थान पर, तो सब में देखना है तीसरे स्थान पर कौन सा है, तो इसमें एन है, बाकी में टी है, आई है, भी है और क्या है फिर तीसरे स्थान पर टी है। तो सबसे पहले कौन आता है, टी भी और एन में, तो एन आता है, तो यानी पाँच वाला पहले स्थान पर होगा, पहले हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब वो देखते हैं उसके बाद चौथे स्थान पर देखते हैं हम क्या है। चौथे स्थान पर यहाँ ई है, ठीक है, और चौथे स्थान पर L I L I N, हाँ नहीं पहले तीसरे वाला ही देखिए, एल आई एन था और तीसरे स्थान पर एक जगह यहाँ भी है और टी है, तो, तो कौन आएगा पहले, टी वाला आएगा। और टी वाला जब आएगा तो टी में भी फिर टी के बाद कौन सा है, टी मान के चलिए इसमें है और इसमें है और इसमें है, तो और इसमें तीसरे स्थान पर भी है, तो एक तीन या चार वाले में से पहले आएगा। तो अब चारों है तो फिर इसको कौन सा, ये तीनों में से कौन सा आएगा, एक चार या एक चार या तीन में से तीसरी इसको कौन आएगा पहले, तो इसको चौथे स्थान वाले को देखिए चौथे स्थान पर कौन सा है, तो चौथे स्थान पर ई है, बाकी दोनों में टी टी है, तो पहले ये चार वाला आएगा, यानी पाँच के बाद चार, ठीक है। उसके बाद जब चौथा स्थान हो गया, चौथे स्थान पर और कोई देख लेते हैं, ई आया था चौथे स्थान पर और एक ई यहाँ है, ठीक है, एल आई टी, पहले तीसरे स्थान, पहले तीसरे स्थान वाला पहले सेट हो जाएगा, क्योंकि सब में जो टी टी है तो पहले इसी में ही देखना है। तो E L I T E हो गया ये, इसमें टी टी है, इसमें भी है, तो आप देखते हैं पाँचवें स्थान पर क्या आ रहा है, तो पाँचवें स्थान पर इसमें टी आर ई आ रहा है, तो ये वाला होगा पाँच चार तीन, पाँच चार तीन किसमें, ऑप्शन नंबर सी में, इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए जानकारी के आधार पर प्रश्नों का उत्तर दें। चार मित्र बैठा हुआ है, वो कार्ड खेल रहे हैं, ठीक है, बी और ए पार्टनर है, डी उत्तर की ओर मुख है। आप देखिए पार्टनर है तो ये चतुर बना दीजिए वर्ग, अब चारों कार्ड खेल रहा है तो एक दूसरे को सामने होता है। डी बोला उत्तर की ओर है, यानी मुख जो है इसका उत्तर है, यानी मुख इधर है, यानी कि यहाँ बैठेगा तभी तो मुख इधर होगा, ठीक है, यहाँ बैठ गया डी। बी पश्चिम की ओर सम्मुख है, तो बी को मुख पश्चिम है तो यहाँ बैठेगा ये, तभी तो इसका मुँह होगा इधर पश्चिम की ओर, ठीक है। तो निम्नलिखित में से का उत्तर दीजिए कि एक का मुख कौन सा है, एक किधर से है, तो बी और ए पार्टनर है, बी इधर बैठा है तो ए इधर बैठेगा, तो ए का मुख किधर हो जाएगा, ए का मुख इधर हो जाएगा पूर्व की तरफ, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। दोस्तों इस तरह सेट पाँच का मैथ और reasoning का सॉल्यूशन होता है समाप्त। जय हिंद दोस्तों।